कन्वर्सेशन होता है तो क्या लिखता है, have a nice day ma'am, take care, will meet soon. Formal वे में आप नहीं वो लिखोगे ओ कैसा है वीडियो, नहीं ये ट्वेंटी तो मैंने ज्यादा बोल दिया, फिफ्टीन के आसपास, फिफ्टीन सिक्सटीन। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने Pradeep Giri Academy पे। दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, ऑलरेडी हमने लास्ट लेक्चर में आपका जो मॉड्यूल वन था वो हमने कंप्लीट कर लिया था। In this lecture we are going to complete with the module two, that is your paragraph and the dialogue writing. अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आपका जो यूनिट टेस्ट आपके कुछ पच्चीस तारीख के आसपास से जो चालू होने वाला है उसका जो पोर्शन है वो आज का खत्म हो जाएगा। आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो, नीचे आपको प्लेलिस्ट का पूरा लिंक मिल जाएगा, वहां से आप क्या पूरा चेकआउट क्या कर सकते हो, ठीक है। अब सबसे बड़ी चीज, अब ये जो paragraph और जो Dialogue राइटिंग मैं आज आपको बताने वाला हूँ ये आपको आएगा कितने मार्क्स के लिए। अगर मैं एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो आपको ये चार चार मार्क्स के लिए ईच क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपको चार मार्क्स के लिए paragraph आ सकता है और चार मार्क्स के लिए आपको Dialogue राइटिंग क्या आ सकता है, ठीक है। सबसे पहली चीज, अब paragraph होता क्या है? अब ये हमेशा जब दिया जाएगा तो अ paragraph से दिया जाएगा, मतलब आपको जो सारी चीजें जो लिखनी रहेंगी वो आपके एक paragraph में ही लिखनी रहेंगी। जैसे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में कुछ इस तरह से आएगा, write a paragraph on e waste management, ठीक है। आपको ई वेस्ट मैनेजमेंट पे आपको क्या बोला जाएगा, आपको paragraph लिखने के लिए क्या बोला जाएगा। अब अ paragraph बोला गया है, it is not asked to you to to write a essay, ठीक है। आपको ऐसे लिखने नहीं बोला, आपको paragraph लिखने बोला। जब paragraph लिखने बोला है तो मतलब आप एक paragraph में ही क्या सारी चीजें क्या कंप्लीट क्या करेंगे, ठीक है। आप दो paragraph, तीन paragraph, चार paragraph नहीं बनाएंगे। अगर आप बनाते हैं तो आपका जो कंप्लीट राइटिंग स्किल होगा वो आपका क्या गलत कर दिया जाएगा। तो ये चीज थोड़ा सा दिमाग में ध्यान रख ले, सही बोल रहा हूँ ना, ठीक, सही है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको एक पूरा paragraph बनाना है, एक ही paragraph. अब मैं ही आपको जितना भी कंटेंट रहेगा वो लिखना है। अब सवाल ये उठता है कि मेरा जो paragraph है वो कितना लंबा होना चाहिए, कितना बड़ा होना चाहिए, ताकि मैं एक अच्छा मार्क्स, खासा मार्क्स का स्कोर कर सकूं। देखो चार मार्क्स है तो चार मार्क्स से आपका जो paragraph की जो लाइंस होनी जानी चाहिए वो आपकी fifteen, so actually fifteen to twenty lines की आपकी जानी चाहिए। ट्वेंटी तो मैंने ज्यादा बोल दिया, फिफ्टीन के आसपास, फिफ्टीन सिक्सटीन के आसपास की आपकी जो लाइंस क्या होनी चाहिए। अब लाइंस और सेंटेंस में फर्क होता है दोस्तों, मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं। I have told you over five, fifteen to sixteen lines मैंने बोली है, ना कि आपको मैंने सेंटेंसेस बोला है। तो फिफ्टीन टू सिक्सटीन आपकी लाइन होनी चाहिए यहाँ पे। और साथ ही साथ अब जब कुछ चीजें आपको जो ध्यान में रखने के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक पड़ जाती है यहाँ पे, वो यहाँ पे मैं आपको बता दूं। सबसे पहली चीज, जब आप paragraph बना रहे हो तो आपको क्या करना है, आपको दो सौ तीन लाइन आपको नहीं बनानी, दो सौ तीन paragraph आपको नहीं बनाना, एक सिंगल paragraph में आपको चीजें कंसिस्ट करनी है। साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको जो प्रोनाउंस होते हैं, आपके जो वर्ब्स होते हैं, जो भी सारे आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच है, आपके जहां यूज में आपको वहां पे यूज करना है। ये ध्यान में रखना है कि आप प्रॉपर एक्सक्लेमेशन मार्क या फिर जो क्वेश्चन मार्क है या फिर अगर आप जो अपोस्ट्रोफीज है वो आप प्रॉपर तरीके से यहाँ पे क्या यूज करें।
ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपका जो टॉपिक होना चाहिए वो जब आप कंक्लूड करें, यानी आप जब खत्म करें तो कंक्लूजन में आप एक नया सिरा या फिर एक नया टॉपिक मत चालू कर दो, कोई सब टॉपिक मत चालू कर दो, एंड करो तो आप एंड कर दो, समझ में आ गया। तो इस तरह से आपका ये जो Paragraph है ये आपको लिखना है। और मैं आपको बता दूं, हमेशा जब आप Paragraph लिख रहे हैं तो इतना ध्यान में रखिए कि जो चीज बोली गई है उसी पे चीजें लिखा। अगर जैसे यहाँ पे ई वेस्ट मैनेजमेंट बोला गया है तो ई वेस्ट मैनेजमेंट क्या होता है, किस तरह से आप कर सकते हो, क्या क्या चीजें आप क्या कर सकते हो, ई वेस्ट मैनेजमेंट में क्या आ, ला सकते हो, ये सारी चीजें आपको इंक्लूड करनी है। उसके अलावा आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिखना है, समझ में आ गया। तो आपको I hope आपको इतनी चीजें समझेंगे। और ये था आपका Paragraph का, बस ऑलरेडी Paragraph आपने अपने लोअर क्लासेस में भी सीखा, आपने टेंथ में सीखा होगा, नाइन्थ में सीखा है, एट्थ में, सेवेंथ में, सिक्स्थ में, सही बात बोल रहा हूँ ना। तो सिक्स्थ में हमारे सामने भी एक दोस्त बैठे, उनको सिक्स स्टैंडर्ड में, तो उन्होंने भी सीखा हुआ है, सही बोल रहा हूँ ना। कौन सा Paragraph लिखा था आपने? उन्होंने अभी रक्षाबंधन हुआ था थोड़े दिन पहले, तो रक्षाबंधन भी लिखा था अपनी प्यारी बहना के बारे में, तो वो था। लेकिन आपको क्या आएगा, चीजें थोड़ी सी अलग आएगी। सेम चीज यहाँ पे एक और है my favourite book, ये तो लिखा ही होगा, my favourite book हो गया, my favourite leader हो गया, my favourite teacher, समझ में आ गया, my favourite food, my favourite festival, ये चीजें आपने ऑलरेडी अपने एग्जामिनेशन में लिखी हुई है। तो इस तरह से आपको क्या लिखना है, आपको यहाँ पे क्या प्रूफ करना है कि आपका my favourite book है कैसे, कौन सा बुक है, उसके बुक के बारे में बताओ, अपने ऑथर के बारे में बताओ, उसमें फेवरेट लाइन आपकी कौन सी है, आपका फेवरेट कंटेक्स्ट कौन सा है, ये सारी चीजें आपको लिखनी है और आपका ये जो एक Paragraph है वो आपका तैयार हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम Dialogue राइटिंग से स्टार्ट करेंगे। Dialogue writing, Dialogue writing भी आपने ऑलरेडी किया हुआ है। सबसे पहली चीज, जब Dialogue राइटिंग आप लिख रहे हो तो आपको ये तीन चीज आपको सबसे पहली चीज ध्यान रखना है। सबसे पहले क्या आता है, आपका ग्रीटिंग आता है। क्या आता है? ग्रीटिंग्स। हमेशा ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन दिया जा रहा है वो क्वेश्चन क्या आपको इंडिकेट कर रहा है, जो सिचुएशन आपको देख रहा है वो सिचुएशन क्या एक फॉर्मल सिचुएशन है या फिर इनफॉर्मल सिचुएशन है, वो आपको सबसे पहली चीज है क्या मद्देनजर रख लेनी है। अगर आपको फॉर्मल सिचुएशन दिया गया तो फॉर्मल सिचुएशन में आप कैसे लिखोगे, good morning, good afternoon, good evening, depend करता है सुबह में बात हो रही है, शाम में बात हो रही है या फिर रात में बात हो रही है, सही बात है। अगर मॉर्निंग में हो रहा है तो गुड आफ्टरनून गुड मॉर्निंग आएगा, आफ्टरनून में हो रहा है तो गुड आफ्टरनून आएगा और इवनिंग में हो रहा है तो गुड इवनिंग आएगा, ठीक है। अब इस तरह से ग्रीट करेंगे। अब अगर वही आपका इनफॉर्मल है तो कैसे बोलेगा, hi hello how are you, तो आप ऐसे बोल सकते हैं इनफॉर्मल वे में। आप नहीं वो लिखोगे ओ कैसा वीडियो, नहीं, ये चीज नहीं लिखना है आपको। तो यहाँ पे आपको ग्रीटिंग सबसे पहली चीज ध्यान रखना है। फिर Dialogue लिखना कैसे चालू कर, डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं तो जब कभी भी आपका जब Dialogue पढ़ा जाए तो हमेशा यही चीज रखना, जो प्रेजेंस है आपके Dialogue का वो ये रखना कि वो रियल है, कि आप एक्चुअल में रियली अपने दोस्त से या फिर रियल सिचुएशन में अगर आप बैठ के बात करते तो आप किस तरह से बात करते हैं, कैसे बात करते, तो आपको वो चीज को ध्यान में रखते हुए क्या करना है, आपका जो Dialogue है क्या आपको लिखना है दोस्तों, समझ में आ गया। और वहां पे आपकी जैसे एक्सक्लेमेशन मार्क आ गया, क्वेश्चन मार्क आ गया, जैसे आपने कोई सवाल पूछा तो आप वहां पे क्वेश्चन मार्क डाल दो, आपने कोई चीज एक्सक्लेम की तो आप एक्सक्लेमेशन डाल दो, ठीक है। अभी जैसे मैंने ओ तो ये ओ अगर अपने Dialogue में यूज करो एक्सक्लेमेटरी मार्क डाल दो, तो जिससे क्या होगा वो जो रियल फीलिंग आएगी और आपके जो ग्रामेटिकल चीज है वो भी क्या होगी आपकी बहुत प्रॉपर होगी।
फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं <coughs> क्लोजिंग सेंटेंसेस में, क्लोजिंग सेंटेंसेस मतलब क्या होगा, जब Dialogue आपका खत्म होता रहता है तो Dialogue खत्म होता है तो हम जाते रहते हैं, हम लोग बोलते हैं ना बाय, ठीक है, ध्यान रखना, take care, have a nice day, right. तो हम लोग इस तरह की चीजें बोलते हैं। तो अब जैसे अब आपका इनफॉर्मल है तो इनफॉर्मल में आप कैसे लिखोगे, take care, see you soon, bye. तो आपको ये सारी चीजें आप क्या यूज कर सकते हो। But when we are formal तो हम कैसे लिख सकते हैं, good day to you, have a nice day, thank you very much for your help. तो आप इस तरह की जो चीजें हैं वो आप क्लोजिंग सेंटेंसेस में क्या लिख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से आएगा, in the examination you will be like asked the question like a dialogue between two friends regarding the schedule of final exam. मतलब दो दोस्त है आपके, आपने क्या किया, फाइनल एग्जाम का आपका शेड्यूल आना है तो उसके बारे में आप डिस्कस कर रहे हो। सबसे पहले दोस्त दोस्त का नाम क्या है, एक रोहित और रिया, आप ले सकते हो चिंकू पिंकू टिंकू टिंकू रिंकू, जो मर्जी है वो ले सकते हो, सही ना। तो हम ले सकते हैं। यहाँ पे हमने रोहित और रिया लिया हुआ है। रोहित क्या बोलता है, हाय रिया, फिर रिया क्या बोलती है, हाय रोहित। हमने बोलते हैं ना हाय हे, तो इसी तरह से। तो रोहित, अब हम लोग जैसे लगातार बात करते हैं, हम लोग कैसे बात करें, तुझे पता है भाई फाइनल एग्जाम की ना शेड्यूल आ गया, तो वही चीज देखिए, do you know when our final exam is. यहाँ पे क्या बोला है कि फाइनल एग्जाम आपका कब है, क्या ये आपको पता है। तो यहीं पे अगर मैं बात करूं तो एक्चुअल, एक्चुअली मुझे लगा क्वेश्चन में कि शेड्यूल दिया है, लेकिन यहाँ पे शेड्यूल नहीं दिया हुआ है, ठीक है, सिचुएशन ऐसी है। तो आप इस तरह से लिखोगे कि क्या तुझे पता है कि अपना एग्जाम शेड्यूल कब, आ, आ, एग्जाम कब है। तो वहां पे रिया बोलती है एग्जैक्ट डेट तो क्लियर डिक्लेयर नहीं है, लेकिन शायद जो एग्जामिनेशन होगा वो आपके फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर। जैसे अगर मैं आपको बात करूँ, आपकी बात करूँ, आपके डिप्लोमा के एग्जाम्स होने वाले होंगे, तो आपने स्टार्टिंग में बोला तुझे पता है एग्जाम कब होगा फर्स्ट ड्यूटी अपना, एग्जैक्ट डेट तो नहीं मालूम, लेकिन मेरे को लगता है तीन चार हफ्ते में हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज तो उसी तरह से तो रोहित ब-, बोलता है कि हमारा जो टर्म है वो कब खत्म होगा। तो यहाँ पे वो बोलता है फर्स्ट टर्म जो हमारा थर्टी नवंबर को खत्म हो जाएगा, जो टर्म शेड्यूल है वो ऑलरेडी नोटिस बोर्ड पे क्या डिस्प्ले कर दी गई है। रोहित बोलता है हाँ मुझे पता है, मुझे मेरा, अ, वेकेशन जो है प्लान करना है। Do you think, uh, we, uh, we will be free by the fifteenth of December, क्या तुम्हें लगता है हम लोग फिफ्टीन दिसंबर तक हाँ खाली हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे? तो रिया बोलती है मुझे तो नहीं पता, लेकिन ये ज्यादा अच्छा रहेगा कि अगर हम एग्जाम इंचार्ज जो है अगर उनसे पूछेंगे। तो ये आप कन्वर्सेशन देखो तो कन्वर्सेशन कितना रियल दिख रहा है, ठीक है। इसमें चीजें आपको क्या दिख रही है, ऐसा नहीं कि बना चना के बोला, जैसे नॉर्मली हम बात करते हैं वैसे ही यहाँ पे भी क्या इन्होंने बात किया। अब जब आप लिख रहे हो तो यहाँ पे चीजें जैसे रोहित ने लिखा तो रोहित पे आपका क्या आ गया, कोलन आ गया, तो आपको इस तरह देखा हाय रिया, तो बोलता हाय रिया, तो ये अचानक से आता है जब कभी भी हम लोग दोस्त तो यहाँ पे एक्सक्लेमेटरी मार्क डाला है, देखो यहाँ पे भी एक्सक्लेमेटरी मार्क डाला है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया तो क्वेश्चन मार्क डाला है, यहाँ पे सेंटेंस एंड किया तो फुल स्टॉप डाला हुआ है। तो आप देखो पंक्चुएशन भी क्या किया आपका बहुत ध्यान से क्या रखा गया। और लास्ट में मैंने आपको जैसा बोला था कि रोहित ने क्या बोला, आपका बाय बोला, ठीक है। यहाँ पे एक्चुअली, रोहित ने क्या बोला, आ, रोहित ने बोला ठीक है मैं इसको ढूंढ लूंगा, तो वो क्या बोलता है रोहित बाय बोलता है, तो रिया भी क्या बोलती है उसको बाय बोलती है। तो ये क्या एक इनफॉर्मल कन्वर्सेशन था, फॉर्मल कन्वर्सेशन था क्या नहीं? अगर फॉर्मल कन्वर्सेशन होता तो क्या लिखता है, have a nice day ma'am, take care, Will meet soon. तो हम लोग इस तरह की चीजें लिखते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको इतनी चीजें क्लियर हो गई होंगी। और यहाँ पे हमारा जो सेकंड मॉड्यूल है वो भी क्या हो गया आपका, एंड हो गया। तो अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों से शेयर करना, ताकि ऐसे और कई सारे वीडियोस हम आपके लेकर आ सके आपके अपने Pradeep Giri Academy पे दोस्तों।